नमस्कार, आपका स्वागत है। हिंदू धर्म में ganesh chaturthi का त्योहार बेहद खास माना जाता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार प्रतिवर्ष भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को भगवान गणेश के जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। इस साल 31 अगस्त 2022 से ganesh chaturthi की शुरुआत हो रही है, जो कि पूरे 10 दिनों तक यानी 9 सितंबर तक मनाई जाएगी। ganesh chaturthi पर भगवान गणेश की मूर्ति स्थापना करके विशेष पूजा अर्चना की जाती है। लोग धूमधाम से गाजे बाजे के साथ गणपति की मूर्ति घर लेकर आते हैं और स्थापित करके पूजा अर्चना करते हैं। भगवान गणेश के साथ ही घर पर खुशियां और सकारात्मक ऊर्जा का भी प्रवेश होता है। ganesh chaturthi को लेकर एक बेहद ही पौराणिक कथा भी है। कथा के अनुसार एक बार देवता कई विपदाओं में घिरे थे। तब वह मदद मांगने के लिए भगवान शिव के पास आए। उस समय शिव के साथ कार्तिकेय तथा गणेश जी भी बैठे थे। देवताओं की बात सुनकर शिव जी ने कार्तिकेय व गणेश जी से पूछा कि तुम में से कौन देवताओं के कष्टों का निवारण कर सकता है। तब कार्तिकेय व गणेश जी दोनों ने ही स्वयं को इस कार्य के लिए सक्षम बताया। इस पर भगवान शिव ने दोनों की परीक्षा लेते हुए कहा कि तुम दोनों में से जो सबसे पहले पृथ्वी की परिक्रमा करके आएगा वही देवताओं की मदद करने जाएगा। भगवान शिव के मुख से यह वचन सुनते ही कार्तिकेय अपने वाहन मोर पर बैठकर पृथ्वी की परिक्रमा के लिए निकल गए। परंतु गणेश जी सोच में पड़ गए कि वह चूहे के ऊपर चढ़कर सारी पृथ्वी की परिक्रमा करेंगे तो इस कार्य में उन्हें बहुत समय लग जाएगा। तभी उन्हें एक उपाय सूझा। गणेश अपने स्थान से उठे और अपने माता-पिता की सात बार परिक्रमा करके वापस बैठ गए। परिक्रमा करके लौटने पर कार्तिकेय स्वयं को विजेता बताने लगे। तब शिव जी ने श्री गणेश से पृथ्वी की परिक्रमा न करने का कारण पूछा। तब गणेश ने कहा, माता-पिता के चरणों में ही समस्त लोक हैं। यह सुनकर भगवान शिव ने गणेश जी को देवताओं के संकट दूर करने की आज्ञा दी। इस प्रकार भगवान शिव ने गणेश जी को आशीर्वाद दिया कि चतुर्थी के दिन जो तुम्हारा पूजन करेगा और रात्रि में चंद्रमा को अर्घ्य देगा उसे सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी। आइए अब जानते हैं गणेश जी को स्थापित करने से पहले कौन सी बातों का ख्याल रखना चाहिए। घर पर गणपति स्थापना करने का सबसे पहला चरण होता है गणपति बप्पा की मूर्ति खरीदना। मूर्ति का चुनाव करते समय इस बात का ध्यान रखें कि गणेश जी की सूंड बाईं तरफ होनी चाहिए। घर पर स्थापित करने के लिए बाईं ओर सूंड वाले गणपति की मूर्ति शुभ मानी जाती है। इससे घर पर सुख समृद्धि आती है। इसके बाद इस बात का भी ख्याल रखें कि जिस स्थान पर आप गणपति की स्थापना करने वाले हैं उस जगह की अच्छी तरह से साफ सफाई कर लें।
साथ ही उस जगह की फूलमालाओं से सजावट भी करें। इसके बाद इस स्थान पर गंगाजल छिड़क कर शुद्ध कर लें। घर पर स्थापित करने के लिए गणेश जी की प्रतिमा खरीदते समय कोशिश करें कि आप भगवान की ऐसी प्रतिमा लें जिसमें गणेश जी बैठे हुए हों। खड़ी हुई अथवा सोई हुई मुद्रा में ganesh ji ki murti नहीं रखनी चाहिए। वैसे तो घर पर स्थापित करने के लिए सिंदूरी और सफ़ेद रंग की बप्पा की मूर्ति सबसे अच्छी मानी जाती है, लेकिन आप किसी भी चटक रंग की रंगीन मूर्तियां भी घर पर स्थापित कर सकते हैं। गणेश जी को घर लाते समय गाजे बाजे के साथ शंख भी जरूर बजाएं। शंख बजाकर भगवान का स्वागत करना बहुत ही शुभ माना जाता है। भगवान गणेश को स्थापित करने से पहले चौकी पर लाल रंग का कपड़ा बिछाएं। इसके बाद भगवान गणेश की प्रतिमा को पीले रंग के वस्त्र पहनाएं। मूर्ति के पास एक कलश में जल भरकर रखें। कलश को भगवान गणेश की दाईं तरफ रखें और इसके बाद आपने जितने दिनों तक बप्पा की मूर्ति को घर पर स्थापित करने का संकल्प लिया है, उतने दिनों तक मूर्ति की पूजा आराधना करें। इसके बाद शीघ्र आने की कामना करते हुए बप्पा की मूर्ति का विसर्जन करें। शास्त्रों के अनुसार किसी भी देवता की खोखली मूर्ति की पूजा नहीं करनी चाहिए। अंदर से खोखली मूर्ति की पूजा करने से घर में दुर्भाग्य आता है। इसीलिए आप घर पर बप्पा की मूर्ति ला रहे हैं तो आप प्लास्टर ऑफ पेरिस या किसी अन्य तरह के केमिकल से बनी मूर्ति को खरीदने से बचे। आप सफ़ेद मदार की जड़ या फिर मिट्टी से बनी गणेश जी की प्रतिमा ला सकते हैं। इसका विसर्जन करना भी आसान होता है और इससे प्रकृति को भी किसी तरह की हानि नहीं होती। उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को एक लाइक अवश्य करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में जय गणेश जरूर लिखें।